करनाटक की प्रचंड जीत में बिल्कुल खुशी मनाई जानी चाहिए लेकिन जो संदेश करनाटक ने दिया है उसको समझना जरूरी है करनाटक के 6,5 करोड लोगों ने साफ तोर से कहा है कि इस देश में महबबत जीतेगी और नफरत हाएगी करनाटक ने इस देश को ये संदेश दिया है कि अगर आप हमारे मुद्दों की बात करिएगा मेरोजगारी की, महगाई की, भरष्टाचार की तो हम आपके साथ खड़े होंगे अगर बात नहीं करिएगा और ध्यान भटकाने की कोशिश करिएगा तो अपने वोट से आपको निकाल बाहर करेंगे करनाटक की जनता ने एक बहुत प्रबल संदेश दिया है और वो संदेश राहुल गांधी के लिए है क्योंकि ये पहला चुनाओ था जो भारत जोड़ो यात्रा के बाद था और ये पहला चुनाओ था जो राहुल जी के डिस्क्वालिफिकेशन के ब जिसको लगता है कि वो ताना शाही के बल पर घर और सदसिता चीन सकता है करनाटक एक और मेसिज दे रहा है कि जब करनाटक का चुनाओ होगा तो अपने बारे में बात मत करियेगा जब करनाटक का चुनाओ होगा तो मुझे क्या कहा गया मेरे साथ क्या हुआ ये मत करनाटक ने एक विशेष संदेश दिया है , जो स्ट्राइक रेट है, जहांПर राहूल जी गये और वहांपर हम जीते वह eth त्टि गुना है मोधी जी के स्ट्राइक रेट से тобा निकारीब 80 परसेंटर और 40 परसेंट मोधी जी का स्ट्राइक रेट है तो असल बात ये है कि करनाटक ये कह रहा है कि हर बार सरकाई विफलता करती रहेंगी और अगर लोगों को लगेगा कि जादू छड़ी लेकर मोदी जी आएंगे तो मोदी माजिक खतम हो चुका है कहीं पर तो मुझे लगता है ब्राइंड राहूल गांधी की बात हो रही है और सबसे बड़ा संदेश करनाटक ने टीवी चैनल्स को दिया है मीडिया हाउसिस को दिया है और ये कह कर दिया है और बड़े साफ तोर से का है बिना ना नुकुर किये कि आप हिजाब पर, हलाल पर, बेकार के मुदो पर बहस करते रहे है चुनाओ तो हम अपने मुदो पर सरकारों को लड़ाएंगे और उन्ही को जिताएंगे जो हमारे मुदों की बात करते है क्योंकि करनाटक ने ये साफ संदेश दिया है कि अगर हार होगी और राहुल गांधी का चेहरा दिखाया जाएगा, जीत होगी तो राहुल गांधी का चेहरा नहीं दिखाया जाएगा और उनके विडियो पर भी TV चानल वाले आपत्ती करने लगेंगे, करनाटक ने बहुत सारे संदेश दिये हैं, करनाटक ने ये संदेश समझना चाहते हैं जब आप एक भावुक हुई औरत से उसके पती की पिक्चर देखना चाहते हैं जब आप एक छोटे से बच्चे को सुपार्मैन बनने की पुरी वो हिदायत देते हैं तो मुझे लगता है कि ये मुखबत की बात है और यही मुखबत इस देश को एक जुट रखती है और यही मुखबत जीतेगी हमारा शीर्ष नेत्रत्व हमारे अध्यक्ष श्री मलिकार जुन खरगे जी जो भूमी पत्र थे करनाटक के और उन्होंने हक से वोट मांगा हमारे नेता श्री राहुल गांधी जी, श्रीमती सोनिया गांधी जी, प्रियंका गांधी जी जिनको हमारी टीम कहती हो कि उन्होंने सहवाक की तरह बैटिंग करी वो लगातार एक के बाद एक सिक्सर मार रही थी और इट का जवाब पत्थर से दे रही थी हमारे जनरल सेक्रेटरी श्री सुर्जेवाला जी और हमारा लोकल नेत्रत्व चाहे वो डीके शिफ कुमार जी हूँ, चाहे वो सिधारमया जी हूँ एक साथ मिलकर जो चुनाओ को दिशा दी गई, जो नारेटिव दिया गया, वो इंपोर्टन था लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सोशल मीडिया की हेड होने के नाते, मेरे लिए जरूरी है ये कहना कि आइनसी की सोशल मीडिया टीम, करनाटक की सोशल मीडिया टीम ने जबरदस्त काम किया और खास तोर से वो वोलिंटियर्स जो सेलफलेसली बिना कुछ रिटर्न एक्सपेक्ट किये, जो पूरे समरपन के भाव से हमारी नारेटिव को प्रबल बनाते हैं, हमारी आवास को और आगे पहुँचाते हैं, क्योंकि अधिकांश मीडिया जब हमें ब्लैक आउट करता ह तो आप ही हमारे लिए उटकड़े होते हैं, आप सब का हृदय से धन्यवाद, और हम साथ मिलकर नफरत के इस बाजार में बहुत सारी महबबत की दुकाने खोलेंगे, और ये महबबत की दुकाने और भी पनपेंगी, और जगे खुलती जाएंगी, अभी तो ये जाकी है, आप आगे देखिए, राजस्थान, चत्तीसगर, मत्यप्रदेश, तलंगान और मिजरॉन, और फिर दोहजार चॉबस की बारी है, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो, तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए, योस्ट्विटीफॉर